हाय एवरीवन, वेलकम टू खाना मनपसंद। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर पनीर की रेस्टोरेंट से भी बढ़िया सब्जी, जो आप आसानी से घर पर बहुत ही कम चीज़ों से बना सकते हैं। तो आइए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये 300 ग्राम पनीर लिया है और इसको इस तरह से चौकोर टुकड़ों में काट लिया है। ये होममेड पनीर है। आप इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और यहाँ पर मैंने लिए हैं दो बड़े साइज़ के प्याज, चार टमाटर मीडियम साइज़ के और एक हरी मिर्च है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं। ये मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, बाकी हम मसाले यूज़ करेंगे वो मैं आपको साथ साथ बता दूँगी। तो यहाँ पर आधा किलो मटर के दाने हैं जो कि लगभग एक कप मटर है। ये बिल्कुल फ्रेश मटर थी, बट इसे कुक करने में कम टाइम लगेगा, इसलिए मैंने इसको हल्का सा उबाल लिया है। अगर मटर हल्की सी भी पकी हुई हो तो आप पहले बॉयल कर लें। आप फ्रोजन मटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए जल्दी से हम मटर पनीर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऑयल ले रही हूँ, बस इससे ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि हम इसमें थोड़ा सा बटर भी डालेंगे। बटर में फ्राई करने से पनीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और ऑयल इसलिए लिया है ताकि जो बटर है वो जले नहीं। और अब हम इसमें वन टेबल स्पून बटर डाल देंगे। बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन लिया है, इससे बिल्कुल भी पनीर एक तो चिपकेगा नहीं और कम ऑयल में ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो अब हम इसमें पनीर डाल देंगे। इसको हम हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और अगर आपको फ्राइड पनीर पसंद ना हो तो आप इसी तरह भी डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फ्राई करके डालें, बट इस तरह से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देखिए पनीर पर लाइट गोल्डन कलर सा आ गया है, तो थोड़ा सा दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। तो दूसरी तरफ से भी कलर आने लगा है, तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम कम कर देंगे। पनीर फ्राई करने के बाद भी च्यूई ना हो, सॉफ्ट रहे, उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल में पानी ले लिया है। तो देखिए मैं पनीर के पीसेस यहाँ से निकाल करके इस बाउल में डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने गुनगुने से थोड़ा सा तेज गर्म पानी लिया है। इसके दो फायदे हैं। फायदा इसका ये है कि एक तो जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो पानी में रह जाएगा। और दूसरा फ़ायदा ये है कि पनीर बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। तो ये देखिए मैं यहाँ पर सारे पनीर के पीसेस इसी तरह से निकाल लूँगी। आप चाहें तो इस पानी में हल्का सा नमक ऐड करके भी डाल सकते हैं, बट मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया हुआ। तो ये फ्राइड पनीर को साइड पर रख देंगे। अब हम सब्ज़ी के लिए मसाला बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है। इसमें हम ये ऑयल और बटर डाल देंगे, जो कि हमने पनीर को फ्राई करने के बाद बचा था। ये लगभग वन टेबल स्पून के करीब है, ज़्यादा नहीं है। जैसे ही ये बटर और ऑयल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच का अदरक का टुकड़ा और जैसे ही हल्का सा गोल्डन हो जाएँगे, हम डाल देंगे प्याज इस तरह से मोटे मोटे कटे हुए। तो इनको भी हल्का सा गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा सॉफ्ट होने लगे, बस उतना ही भूनना है। तो प्याज भी हल्का सा भून गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे ये टमाटर। इनको भी मैंने इस तरह से मोटा मोटा चॉप कर लिया है। एक हरी मिर्च, इनको एक बार मिक्स कर देंगे। तो हम इसमें डाल देंगे लगभग दो चुटकी नमक, ताकि ये टमाटर जो हैं वो जल्दी से गल जाएँ और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँ। नमक सिर्फ़ इतना ही डाला है हमने। और इसको हम ढक देंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। तो इसे लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से मैश हो रहे हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो इसे ठंडा करके हम पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ग्रेवी पीस ली है, बिल्कुल स्मूथ ग्रेवी पीसी है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम साइड पर रख देंगे। तो फिर से हमने इस कढ़ाई के नीचे गैस चला दी है और अब हम लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। आप ऑयल, बटर जो चाहे यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। गैस का फ्लेम लो कर दिया है मैंने। साथ ही हम डालेंगे दो तेज पत्ते, दो से तीन छोटी इलायची, इनको हल्का सा कूट करके डालेंगे ताकि फ्लेवर पूरा आए ग्रेवी में। चार लौंग और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। जैसे ये भुन जाएँगे हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच देगी मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इनको मिक्स कर लेंगे। इस तरह से ग्रेवी में बहुत ही अच्छा कलर आता है और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर ऐड करें और इनको मिक्स कर देंगे। मसाला हल्का सा भुन चुका है, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो था। अगर आपको लगे कि आपके मसाले जलने लगे हैं तो आप गैस बंद कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने ग्रेवी पीस करके रखी है, इसको डाल देंगे।
आप जब इस तरह से बनाएँगे तो ग्रेवी पर एक तो कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए, इसमें मैं ये जो मिक्सर का जार है, इसमें से थोड़ा सा पानी भी निकाल करके डाल दूँगी। तो इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। या हम इसे 10 मिनट तक पकाएँगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो इसे ढक दूँगी और बीच बीच में चलाती रहूँगी। ढक इसलिए रही हूँ क्योंकि इससे बहुत सारे बबल्स निकल रहे हैं तो ये जो है ढक करके आसानी से कुक हो जाएगा बहुत ही इजीली। तो गैस का फ्लेम मीडियम है। तो देखिए इसे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप मसाला देख सकते हैं किस तरह का थिक हो चुका है। और जब ये इतना थिक हो जाए और पाँच मिनट होने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून घर की मलाई। ये देखिए घर की फ्रेश मलाई है तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऐड कर दूँगी मैं, जिससे ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इस स्टेज पर ऐड करने से आपको ग्रेवी अलग से हैवी भी नहीं लगती। तो ये देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से पाँच मिनट के लिए ढक देंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि हम इसे कुल दस मिनट के लिए कुक करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखना है हमें इसे और पाँच मिनट के लिए और पकाना है और बीच बीच में हिलाते रहें ताकि ग्रेवी नीचे से लगे नहीं। तो ये देखिए पाँच मिनट और हो चुके हैं, तो अब हम चेक कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है मसाला जो है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है मैंने, आप देख सकते हैं कितना थिक हो चुका है। तो इसी तरह का चाहिए था। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक, एक छोटा चम्मच नमक डाल करके इसको मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे मटर, जो कि हमने पहले से बॉईल करके रखी हुई है। तो बिल्कुल फ्रेश मटर डाल रहे हैं, तो आप तभी ऐड कर दें जब आप इसमें फ्रेश क्रीम या मलाई ऐड करें। इसको मिक्स कर देंगे एक बार। मटर ऐड करने के बाद मैं इसमें एक कप गर्म पानी डाल दूँगी। ध्यान रखें पानी गर्म डालें, जिससे कि ग्रेवी काफ़ी अच्छे से जो ऑयल होता है वो छोड़ देती है और पकने में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप एक बार इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए एक कप पानी डाल दिया मैंने, आधा कप गर्म पानी और डाल रही हूँ। हम इसे कवर कर देंगे और मटर के साथ पकने देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए, ताकि मटर जो है इसका सारा फ्लेवर एब्जॉर्ब कर लें और अच्छे से कुक हो जाए इसके साथ। पनीर हम बाद में डालेंगे ताकि वो च्यूई ना हो जाए। तो मटर डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। तो मैंने इसे पानी से बाहर निकाल दिया है और अब हम इसे डाल देंगे। और पनीर डालने के बाद हम इसे ढक करके लगभग पाँच मिनट के लिए पकाएँगे ताकि ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए। तो ये देखिए इसे पाँच मिनट हो चुके हैं, तो अब हम चेक कर लेंगे। मैं गैस बंद कर रही हूँ ताकि आप देख पाएँ। ये देखिए, देखिए किस तरह से ऊपर ऑयल आ गया है और ग्रेवी कितनी अच्छी दिख रही है मटर पनीर की सब्ज़ी। और अब हम इसमें लगभग एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे।
इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसको मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर मटर पनीर रेडी हो चुका है। आइए जल्दी से इसको हम सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है मटर पनीर की सब्ज़ी। बिल्कुल शादियों जैसी मटर पनीर है और किसी भी रेस्टोरेंट से बढ़िया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका टेक्सचर और सब्ज़ी बहुत ही यमी दिख रही है। अब हम इसे गार्निश कर देंगे थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिए के साथ। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और खाना मनपसंद को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye, take care, stay tuned, bye.